World cup final में भारत को Australia के हाथों हार मिली और Australia ने अपना छठा world cup टाइटल जीता। मैच के बाद award ceremony हुई जिसमें ऑस्ट्रेलियन टीम पर तैंतीस करोड़ रुपए बरसे और हारने वाली टीम यानी कि भारत को इसकी आधी रकम मिली। यहां तक कि जो जितनी भी टीम्स ने world cup में पार्टिसिपेट किया था, हर एक टीम के हिस्से में करोड़ों रुपए आए हैं। सेमीफाइनल हारने वाली टीम जैसे कि न्यूजीलैंड और दक्षिण अफ्रीका, उनके खाते में भी करोड़ों रुपए की राशि आई है। इसके अलावा award ceremony में क्या कुछ खास रहा, किन प्लेयर्स के नाम कौन से अवार्ड रहे वो भी जान लेते हैं। प्लेयर ऑफ the tournament रहे विराट कोहली, जिन्होंने पूरे टूर्नामेंट में सात सौ पैंसठ रन बनाए, हाईएस्ट स्कोरर रहे। इसके अलावा सबसे ज़्यादा शतक लगाने वाले बल्लेबाज रहे दक्षिण अफ्रीका के क्विंटन डीकॉक। सबसे ज़्यादा विकेट चटकाने वाले गेंदबाज रहे भारत के मोहम्मद शमी, जिन्होंने चौबीस विकेट चटकाए। इसके अलावा हाईएस्ट स्ट्राइक रेट रहा यहाँ पर ग्लेन मैक्सवेल का, जिन्होंने जिनका स्ट्राइक रेट एक सौ पचास दशमलव तीन सात का रहा। वहीं प्लेयर ऑफ the match रहे ट्रेविस हेड, जिन्होंने फाइनल मुकाबले में एक सौ सैंतीस रन की पारी खेली। और साथ ही साथ आपको बता दें कि सबसे ज़्यादा अर्धशतक लगाने वाले खिलाड़ी भी रहे विराट कोहली, जिन्होंने छह फिफ्टी इस world cup में लगाई। इसके अलावा बेस्ट फिगर्स बॉलिंग की अगर हम देखें तो वो मोहम्मद शमी के रहे, जो कि उन्होंने सेमीफाइनल मुकाबले में न्यूजीलैंड के अगेंस्ट सत्तावन रन देकर सात विकेट चटकाए थे। वहीं अगर सबसे ज़्यादा छक्कों की बात करें तो ये रिकॉर्ड, ये अवार्ड रहा रोहित शर्मा के नाम, जिन्होंने इस टूर्नामेंट में इकतीस छक्के लगाए। सबसे ज़्यादा कैचेस जो पकड़े हैं वो न्यूजीलैंड के डैरेल मिचेल ने ग्यारह कैचेस पकड़े और विकेट कीपर के तौर पर सबसे ज़्यादा कैच पकड़ने वाले खिलाड़ी रहे दक्षिण अफ्रीका के क्विंटन डीकॉक, जिन्होंने विकेट्स के पीछे बीस डिसमिसल्स किए। और हाईएस्ट इंडिविजुअल स्कोरर रहे ग्लेन मैक्सवेल, जिन्होंने अफगानिस्तान के खिलाफ दो सौ एक रन की पारी खेली थी। तो ये तमाम खिलाड़ी रहे जो अवार्ड विनर्स रहे world cup फाइनल के बाद जो award ceremony हुई। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि विनिंग टीम यानी कि Australia, उसके ऊपर तैंतीस करोड़ रुपए की धनवर्षा हुई है और हारने वाली टीम भारत को भी सोलह दशमलव छह पाँच करोड़ की राशि जो है वो मिली है। तो ये पूरा लेखा जोखा रहा award list का। मैच का जो लेखा जोखा है वो हम आपको पहले ही बता चुके हैं। भारत टॉस हारकर फाइनल में पहले बल्लेबाजी करने उतरा था, दो सौ चालीस रन स्कोरबोर्ड पर लगाए और Australia ने इस टारगेट को चार विकेट खोकर हासिल कर लिया। ट्रेविस हेड ने एक सौ सैंतीस रन की पारी खेली, प्लेयर ऑफ the match रहे। शुरुआती पांच मैच नहीं खेले थे, लेकिन बाकी के मैचेस में Australia के लिए चैंपियन बनकर सामने आए और फाइनल मुकाबले में एक ऐसी पारी खेली कि भारतीय टीम का यहां पर विजय रथ जो है वो रोक दिया और Australia को चैंपियन बना दिया। स्पोर्ट्स से जुड़ी हुई बाकी की अपडेट्स के लिए देखते रहिए N D T V.